आप सभी का सुपर कंसेप्ट क्लासेस में स्वागत है। और आज के इस वीडियो में आप लोगों को क्लास नाइन्थ के विज्ञान का आंसर की बताने वाला हूं, जिसका एग्जाम आज हुआ था। तो आप लोग फटाफट अपने क्वेश्चन पेपर को निकालिए और आप लोग देखिए यहाँ पर क्या आप लोगों ने कितने क्वेश्चन का आंसर सही दिया है और कितने क्वेश्चन का आंसर गलत दिया है। आप लोगों का कितना नंबर आ रहा है आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन पे कमेंट करके बता दीजिएगा। मैंने सोशल साइंस का दो वीडियो अपलोड कर दिया है, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो सबसे पहले आप लोग उस वीडियो को देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं, एक एक करके हर एक क्वेश्चन को आंसर को देखेंगे। आपका टाइम बहुत ही कम बर्बाद होगा, आप लोग फटाफट हर एक चीज को देखिए, मिलाइए और कितना नंबर आ रहा है आप लोग फटाफट बताइए। तो देखिए हमारे पास जो सबसे पहला जो क्वेश्चन है क्या है कि कौन अदिश राशि है, तो यहाँ पर चाल यानी कि ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू हमें यहाँ पर क्या दिया है देख लीजिए क्या है। क्वेश्चन नंबर टू की ओडोमीटर मापता है, तो ओडोमीटर क्या मापता है, तो ओडोमीटर मापता है दूरी। ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सत्य उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन हमें यहाँ पर क्या दिया है देख लीजिए कि त्वरण का एस आई मात्रक, तो मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर इसका एस आई मात्रक होता है। ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चार देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर चार हमें यहाँ पर क्या दिया हुआ है, तो क्वेश्चन नंबर चार यहाँ पर देख लीजिए क्या है। तो क्वेश्चन नंबर चार दिया है कि इकाई समय में वस्तु के द्वारा तय की गई दूरी है, तो इसको चाल बोला जाता है क्योंकि निश्चित दिशा दिया रहने से वेग हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर निश्चित दिशा नहीं दिया है यहाँ पर एक्चुअल में, ठीक है, तो निश्चित दिशा नहीं है इसलिए हमारा क्या हो जाएगा, चाल हो जाएगा। चार का सही उत्तर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पांच देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर पांच यहाँ पर क्या है देख लीजिए। तो क्वेश्चन नंबर पांच का जो सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर एक होगा। कैसे होगा मैंने बना दिया है, आप लोग देख लीजिए। तो यहाँ पर पांच का सही उत्तर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स यहाँ पर क्या दिया हुआ आप लोग देख सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स यहाँ पर एक न्यूमेरिकल प्रश्न दिया हुआ है, मैंने इसको भी बना दिया है, आप लोग देख लीजिए किस प्रकार से क्या हो रहा है। तो छह नंबर का जो सही उत्तर आ रहा है ऑप्शन नंबर टू आ रहा है, बाईस मीटर प्रति सेकंड, बाईस मीटर प्रति सेकंड इसका उत्तर आ रहा है। क्वेश्चन नंबर सात देख लेते हैं कि क्वेश्चन नंबर सात यहाँ पर क्या दिया हुआ है देख लीजिए। तो क्वेश्चन नंबर सात जो दिया है कि न्यूटन की गति के कितने नियम हैं, तो इसके तीन नियम होते हैं। सात का सही उत्तर ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, क्वेश्चन नंबर आठ यहाँ पर क्या दिया हुआ है देख लीजिए कि निम्न में किसका जड़त्व अधिक होगा, जिसका द्रव्यमान अधिक उसका जड़त्व अधिक। तो यहाँ पर ट्रेन का द्रव्यमान सबसे अधिक होगा इन चार ऑप्शन में से, तो इसका जड़त्व भी अधिक होगा। तो आठ का सही उत्तर ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेते हैं कि क्वेश्चन नंबर नाइन यहाँ पर क्या दिया हुआ देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर नाइन भी हमें एक न्यूमेरिकल प्रश्न दिया गया है और इस तरह का प्रश्न मैं आप लोगों को बताया था, यही वाला प्रश्न बताया था। देख लीजिए यहाँ पर ए का मान छह मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर आएगा, आप लोग बना लीजिए इस प्रकार से। यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर दस यहाँ पर क्या दिया है देखिए, यहाँ पर संवेग का सूत्र पूछा था, संवेग माने होता है द्रव्यमान गुने वेग, तो एम इंटू we हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह हमें क्या दिया गया है, ये भी मैंने आप लोगों को पढ़ाया था कि जी का मान कितना होता है, नौ पॉइंट आठ मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है। ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, क्वेश्चन नंबर बारह में यहाँ पर जी का हमें एस आई मात्रक निकालना है, ठीक है, तो ये हो जाएगा न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति किलोग्राम का स्क्वायर। ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही उत्तर होगा। बारह का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, क्वेश्चन नंबर तेरह यहाँ पर क्या दिया हुआ है देख लीजिए। यहाँ पर कि चंद्रमा की सतह पर किसी वस्तु का भार पृथ्वी की सतह पर उसके भार का कितना गुना होता है, तो एक बटा छह गुना होता है। तेरह का सही उत्तर ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह यहाँ पर क्या दिया हुआ है देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि निम्न में कौन पदार्थ नहीं है, तो यहाँ पर ये जो प्यार है यानी जो लव है ये हमारा पदार्थ नहीं है। चौदह का सही उत्तर ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देख लेते हैं कि क्वेश्चन नंबर पंद्रह यहाँ पर क्या दिया है देख लीजिए। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि किस अवस्था में अणुओं की ऊर्जा अधिकतम होती है, तो गैस में, ये मतलब यहाँ पर जो ऊर्जा होता है अधिकतम होता है। पंद्रह का सही उत्तर ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह यहाँ पर क्या दिया देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर सोलह की वह प्रक्रिया जिसमें इत्र की गंध वायु में चारों ओर फैल जाती है कहलाती है, तो विसरण। मैंने आप लोगों को सुबह ही पढ़ाया था। सोलह का सही उत्तर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर सत्रह क्या है, यहाँ पर पच्चीस डिग्री सेल्सियस को हमें केल्विन में बदलना है, कुछ नहीं करना, दो सौ तिहत्तर आप जोड़िए, तो दो सौ तिहत्तर और पच्चीस को जोड़ेंगे तो आठ हो गया, नौ हो गया, दो हो गया, तो दो सौ अंठानवे दो सौ अंठानवे हो गया। ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह में क्या दिया गया देख लीजिए। तो क्वेश्चन नंबर अट्ठारह यहाँ पर है कि जो गैस के जो कण के बीच का जो आकर्षण बल होता है कितना होता है, तो बहुत ही कम होता है, ठीक है। अठारह का सही उत्तर ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। तो चलिए आगे चलते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर उन्नीस जो है क्या है, तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस हमें पर दिया है कि निम्न में द्रव्य में कौन अनिश्चित होता है, तो आकार, आकार इसका अनिश्चित होता है, मतलब जिस बर्तन में डालेंगे वह उसी का आकार ले लेता है। तो ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर बीस यहाँ पर क्या दिया हुआ आप लोग देख सकते हैं कि निम्न में कौन कपड़ा गर्मियों के समय में अधिक आरामदेह होता है, तो सूती कपड़ा गर्मियों के दिनों में अधिक आरामदेह होता है। बीस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देख लीजिए क्या है, तो क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिए यहाँ पर क्वेश्चन का जो ऑप्शन है थोड़ा सा मिसप्रिंट है। यहाँ पर एक नैनोमीटर किसके बराबर है आपको बताना था। एक नैनोमीटर जो होता है दस के मात्रा में माइनस नौ मीटर के बराबर होता है, लेकिन यहाँ पर कहीं पर भी मीटर नहीं दिया है बल्कि नैनोमीटर है, नैनोमीटर ही दिया हुआ है। तो इक्कीस का एक्चुअल में जो सही उत्तर होता है दस के मात्रा में माइनस नौ मीटर इसका सही उत्तर होता। क्वेश्चन नंबर बाईस देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर बाईस यहाँ पर क्या दिया हुआ है देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर बाईस जो दिया हुआ है क्या है, यहाँ पर स्थिर अनुपात का नियम जो है किसने प्रतिपादन किया है इसका बताना है। तो यहाँ पर हो जाएगा लावोज़िए एवं प्राउस्ट ने। ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस क्या है देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर तेईस देख लेते हैं पहले। क्वेश्चन नंबर तेईस यहाँ पर क्या देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर तेईस है कि फेरम, देखिए फेरम माने ही होता है एफ ई, फेरम माने एफ ई होगा तो लोहा का हो जाएगा, तो तेईस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर चौबीस में दिया कि सोडियम का संकेत है, तो सोडियम का संकेत Na हो जाएगा। ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, क्वेश्चन नंबर पच्चीस देख लेते हैं क्या है। तो क्वेश्चन नंबर पच्चीस में हमें दिया गया है यहाँ पर जल का जो सूत्र होता है इसमें हाइड्रोजन ऑक्सीजन का जो भार का जो अनुपात होगा बताना है। तो इसका सूत्र होता है एच टू ओ, यहाँ पर एच का होता है एक, तो एक गुना दो दो हो जाएगा, ओ का होता है सोलह, तो दो के दो और दो अटे सोलह यानी एक अनुपात आठ, यानी ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस की ओर चलते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस क्या दिया हुआ है देख लीजिए। तो क्वेश्चन नंबर छब्बीस हमें दिया गया कि सभी द्रव्यों की रचनात्मक इकाई क्या होती है, जिसको बोला जाता है परमाणु। छब्बीस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस यहाँ पर क्या दिया है कि आत्महत्या का जो थैला है किसे कहते हैं, तो लाइसोसोम को कहते हैं। सत्ताईस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस क्या दिया हुआ देख लीजिए। देखिए बहुत सारा क्वेश्चंस पूछा गया है मतलब मॉडल पेपर से भी, और बहुत सारा क्वेश्चंस मतलब जो मतलब देखिए क्वेश्चन मतलब टफ नहीं है, सिंपल ही है। यहाँ पर क्वेश्चन अट्ठाईस क्या है कि तारक केंद्र का कार्य है, तो तर्कु निर्माण, इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। ठीक है, आगे चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देख लीजिए क्या है कि मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका है, तो तंत्रिका कोशिका, ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी देख लेते हैं, यानी कि क्वेश्चन नंबर तीस यहाँ पर क्या देख लीजिए। तो क्वेश्चन नंबर तीस है कि पादप और जंतु कोशिका में प्रमुख अंतर है, तो पोषण संबंधी इसमें अंतर पाया जाता है, ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन यहाँ पर क्या दिया है, तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन दिया है कि जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता, तो कोशिका भित्ति नहीं पाया जाता, ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए अगला जो प्रश्न है question number thirty two. Question number thirty two यहाँ पर क्या है कि रंगीन प्लास्टिड को कहते हैं, क्या बोलते हैं, तो इसको क्रोमोप्लास्ट बोला जाता है। बत्तीस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तैंतीस देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तैंतीस क्या है देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है कि किसके अनुपस्थिति में प्रोटीन संश्लेषण नहीं होता, तो राइबोसोम, इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा इसका सही उत्तर। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर क्या है देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में हमें दिया गया है कि किस प्रकार के ऊतकों की क्रियाशीलता के कारण पौधों में वार्षिक वलय बनते हैं, तो इसका हो जाएगा पार्श्व क्या है विभज्योतक, यानी कि ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पैंतीस यहाँ पर क्या दिया है देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर पैंतीस के निम्नलिखित में से कौन फ्लोएम ऊतक का भाग नहीं है, तो स्नायु, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल करेक्ट उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर छत्तीस यहाँ पर क्या दिया है देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर छत्तीस में हमें दिया गया है यहाँ पर क्या है कि कौन सा ऊतक जल और खनिज का वहन करता है। देखिए जब भी जल होगा तो जाइलम इसका उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। मैंने आप लोगों को पढ़ाया भी था। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन क्या है कि मूंगफली और बादाम के छिलकों में पाया जाता है, क्या पाया जाता है, स्क्लेराइड्स पाया जाता है, ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट क्या दिया गया देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है कि शरीर का बाहरी और भीतरी रक्षक रक्षक आवरण बनाते हैं क्या, तो एपिथेलियम ऊतक। ठीक है, ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन यहाँ पर क्या दिया है देख लीजिए। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है कि जिस मृदुतक की कोशिकाओं में हरित लवक पाया जाता है उसे कहते हैं, उसे क्या कहते हैं, तो उसे कहते हैं कोलेरेन्काइमा। ठीक है, ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चालीस देख लेते हैं, जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है, और कितना आप लोगों का नंबर आया आप लोग बताइएगा। ठीक है, देख लीजिए क्वेश्चन नंबर चालीस का यहाँ पर सही उत्तर क्या होगा कि ट्रैकेट्स पाए जाते हैं तो जाइलम में पाया जाता है। चालीस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने आपको टोटल बताया, आप लोगों का कितना नंबर आया आप लोग बताइए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।